हेलो स्टूडेंट्स, आपका स्वागत है हमारे channel make dream come true में। मैं हूं मंजीत। आज हम पढ़ेंगे class tenth Hindi NCERT Kshitij chapter eight और काव्यखंड का आठवां भाग कन्यादान। कवि है ऋतुराज। तो चलिए इसे पढ़ना शुरू करते हैं। कितना प्रमाणिक था उसका दुख लड़की को दान में देते वक्त, जैसे वही उसकी अंतिम पूंजी हो। लड़की अभी सयानी नहीं थी, अभी इतनी भोली सरल थी कि उसे सुख का आभास तो होता था, लेकिन दुख बाँचना नहीं आता था। पाठिका थी वह धुंधले प्रकाश की, कुछ तुकों और कुछ लयबद्ध पंक्तियों की। तो चलिए पहले लाइन को पढ़ते हैं और समझते हैं। कितना प्रमाणिक था उसका दुख। प्रमाणिक का अर्थ होता है वास्तविक या यथार्थ। लड़की को दान में देते वक्त जैसे वही उसकी अंतिम पूंजी हो। पूंजी का अर्थ होता है धन। इस काव्यांश में कवि ने लड़की के कन्यादान पर मां की भावनाओं का चित्रण परंपरागत समाज व्यवस्था से हट कर किया है। तो चलिए इसकी व्याख्या को पढ़ते हैं और इसे समझते हैं। लड़की के कन्यादान के समय माँ का दुखी होना यथार्थ है, यानी वास्तविक है, क्योंकि माँ अपने कलेजे के टुकड़े को पराये के हाथों में दान में दे देती है। उस समय माँ को यह लगता है कि लड़की उसकी अंतिम पूंजी, क्योंकि अपने संस्कारों को माँ अपनी बेटी में भर देती। लड़की अभी सयानी नहीं थी, यानी सयानी का अर्थ होता है समझदार। लड़की जब कन्यादान में दी जाती है तब तक वह अधिक समझदार नहीं होती, अभी इतनी भोली सरल थी, यानी यहाँ कवि कहते हैं वह अत्यंत भोली एवं सरल स्वभाव की होती है, इसीलिए वह समाज के छल कपट को समझ नहीं सकती। कि उसे सुख का आभास तो होता था, लेकिन दुख बाँचना नहीं आता। आभास यानी एहसास और बाँचना यानी समझना। उसे सुख की अनुभूति तो होती थी, लेकिन दुख को समझना नहीं आता था, इसीलिए वह अपने ही घर में जाकर दुखी होती रहती थी। पाठिका थी वह धुंधले प्रकाश की, कुछ तुकों और कुछ लयबद्ध पंक्तियों की। पाठिका यानी पढ़ने वाली या अध्येता।
माँ अपने आप पर हुए जुल्मों की पाठिका थी। उसने हर दुख को सहा था, समझा था। वे दुख आज भी धुंधले प्रकाश की तरह उसे याद आ रहे थे। स्त्री होने के कारण उसे समाज द्वारा जिन यातनाओं को अपने पति के घर में विवाह के उपरांत सहना पड़ा था, उनसे वह अच्छी तरह परिचित थी। समाज द्वारा लड़की के लिए निर्मित कुछ तर्क और लयबद्ध परंपरागत उक्तियों को वह अच्छी तरह समझती थी। उसी परंपरागत असूलों के कारण उसे सारा जीवन स्त्री होने के कारण दुख सहना पड़ा था। तो चलिए इसे थोड़े संक्षिप्त में पढ़ते हैं और समझते हैं। इस काव्यांश में कवि ने लड़की के कन्यादान पर माँ की भावनाओं का चित्रण परंपरागत समाज व्यवस्था से हटकर किया है। लड़की के कन्यादान के समय माँ का दुखी होना वास्तविक है, क्योंकि माँ अपने कलेजे के टुकड़े को पराये हाथों में दान दे देती है। उस समय माँ को यह लगता है कि लड़की उसकी अंतिम पूंजी है, क्योंकि उसने अपनी सभी संस्कारों को अपने बेटी में भर दी थी। लड़की जब कन्यादान में दी जाती है तब वह अधिक समझदार नहीं होती, वह अत्यंत भोली एवं सरल स्वभाव की होती है, इसीलिए वह समाज के छल कपट को समझ नहीं सकती। उसे सुख की अनुभूति तो होती है, यानी उसे सुख का आभास तो होता था, लेकिन दुख को समझना नहीं आता था। इसीलिए वह अपने ही घर में जाकर दुखी होती रहती है। माँ अपने आप पर हुए जुल्मों की पाठिका थी, यानी वह अपने जीवन में उसके साथ जितने भी जुल्म हुई है वह उसे अच्छी तरह समझती थी। उसने हर दुख को सहा था, समझा था। वे दुख आज भी धुंधले प्रकाश की तरह उसे याद आ रहे थे। स्त्री होने के कारण उसे समाज द्वारा जिन यातनाओं को अपने पति के घर में विवाह के उपरांत सहना पड़ा था, उनसे वह अच्छी तरह परिचित थी। समाज द्वारा लड़की के लिए निर्मित कुछ तर्क और कुछ लयबद्ध युक्तियों को वह अच्छी तरह समझती थी। उसी परंपरागत असूलों के कारण उसे सारा जीवन स्त्री होने के कारण दुख सहना पड़ा था। तो यह था आपका काव्य कन्यादान का पहला भाग। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों से शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। Thank you so much. और हाँ, नेक्स्ट वीडियो को देखने के लिए आप हमारे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाएं और आपको वहां पे हमारे इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन में नेक्स्ट वीडियो का लिंक मिल जाएगा। Thank you so much.